जोहार दोस्तों मैं आपका दोस्त पलास आपके लिए लेकर आया हूँ पलास भाग 32 इस भाग में आप सीखेंगे एक अंग में एक अंग का गुना करना एवं अभ्यास दोस्तों अगर आपने भाग एक से 21 तक नहीं देखे हो तो उन्हें पहले जरूर देखे चलो शुरू करते हैं भाग 32 दोस्तों हम जिन संख्याओं का पहाड़ा को बोलते हैं वो पहाड़ा भी गुना से ही बनता है और हमने पिछले भाग में भी सीखा था कि संख्या को बार जोडना ही गुना है चलो इसे करके देखते हैं तीन गुना चार का मतलब है तीन तीन के चार शमो यानि तीन जोड तीन जोड तीन जोड तीन जोड तीन बराबर बारा इसे हम इस प्रकार भी लिखते हैं तीन गुना चार बराबर बारा पांच गुना दो का मतलब है यानि 5 जोर 5 बराबर 10 4 गुना सुन्य का मतलब है 4 4 के 0 समू सुन्य माने 1 भी समू नहीं इसलिए 4 गुना सुन्य बराबर सुन्य अब आप अपनी कौपी में लिखकर अभ्यास करे आपने यहां सीखा सुन्य एवं संख्याओं से गुना करना एवं लिखना पड़ना मैं फिर आओंगा पलास भाग तैतिस लेकर धन्यावाद आपका दोस्त पलास